हेलो फ्रेंड्स, मैं विनय भंडारी। देखिए, आज मैं नए लोग जो शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, जो चाहते हैं कि इन्वेस्टमेंट शुरू, जो शुरुआत करना चाहते हैं, जिन्हें कुछ नहीं पता है, एबीसीडी भी नहीं पता है शेयर मार्केट की, वो लोग कैसे इन्वेस्टमेंट करें शेयर मार्केट में जिससे वो अच्छा अर्निंग कर सके और एक लंबा और एक बड़ा पोर्टफोलियो अपना बना सके। ओके, और कितना इन्वेस्टमेंट करेंगे, मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितना करना चाहिए वो भी मैं बताऊंगा आपको, और कौन-कौन से शेयर्स बाय करने हैं, कैसे उन्हें सेलेक्ट करना है शेयर्स, वो भी मैं आपको बताऊंगा। पूरा वीडियो देखिएगा, उसके बाद ही आपको समझ में आएगा। लेकिन इससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन भी जरूर क्लिक करिए जिससे आपको लेटेस्ट अपडेट्स आते रहे। ओके, कैसे नए लोग शेयर मार्केट में, स्टॉक मार्केट में स्टार्टिंग करें और डॉक्यूमेंट्स क्या रहते हैं वो भी मैं बताऊंगा। देखिए, डॉक्यूमेंट्स कुछ बहुत ज़्यादा खास नहीं, पैन कार्ड, पैन कार्ड की जरूरत होती है जो कंपलसरी है, पैन कार्ड मैंडेटरी है बिल्कुल। आधार कार्ड आपका, सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट, और ये सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट आपको हर छः महीने में देना होता है, हर छः महीने में अपडेट करना होता है। अगर आप एफ एन ओ में काम करते हैं, फ्यूचर एंड ऑप्शंस में काम करते हैं, तो उस केस में आपको ये अपडेट करना पड़ता है। और सेम बैंक का कैंसिल चेक होना चाहिए, जो बैंक का आप स्टेटमेंट दे रहे हैं उसी बैंक का आपका कैंसिल चेक होना चाहिए, और करीब दो फोटो के आसपास आपकी लगती है। डॉक्यूमेंट्स में इतने ही डॉक्यूमेंट लगते हैं, इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगता है। ओके, अभी मिनिमम इन्वेस्टमेंट जो मेरा मानना है, जो मेरा कहना है, five thousand rupees minimum investment starting के लिए चाहिए शेयर मार्केट में। अगर आप डायरेक्ट शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो देखिए, बहुत से लोग क्या कहते हैं, आप हजार रुपए से भी शुरुआत कर सकते हो, दो हजार से भी शुरुआत कर सकते हो, लेकिन वो बिल्कुल गलत है। हजार रुपए, दो हजार रुपए से शेयर मार्केट में कुछ नहीं होता है। आपके चार्जेस ही इतने ज्यादा लग जाएंगे आपको शेयर मार्केट में जब आप शेयर्स खरीदेंगे कि आपका दो परसेंट, ढाई परसेंट के आसपास तो आपको चार्जेस लग जाएंगे। अगर आप थाउजेंड रुपीज से स्टार्ट करते हैं, थाउजेंड रुपीज के शेयर्स लेते हैं तो दो ढाई परसेंट चार्जेस लग जाते हैं। चलिए, चार्जेस की बात मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी मैं आपको अपलोड करूंगा नेक्स्ट वीडियो, जिसमें मैं आपको पूरे चार्जेस के हिसाब से बताऊंगा कि कितना इन्वेस्टमेंट, पांच हजार का इन्वेस्टमेंट मैं क्यों कह रहा हूं स्टार्टिंग करने के लिए, और थाउजेंड रुपीज से क्यों शुरुआत नहीं करनी चाहिए, उसमें चार्जेस का जो है वो पूरा मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। अभी मैं नेक्स्ट वीडियो आज आपको केवल ये बताऊंगा कि आपको <clears throat> जो शेयर्स बाय करने हैं वो कैसे, किस तरह से बाय करने हैं, कहां से आपको सेलेक्ट करने हैं शेयर्स। देखिए, अगर आप बिल्कुल नए हैं शेयर मार्केट में, आपको एबीसीडी भी नहीं पता है शेयर मार्केट की, और आपके पास कोई ऐसा जरिया भी नहीं है जहां से आप रिसर्च रिपोर्ट ले सकें, जहां से आप जान सकें कि कौन सा शेयर आपको बाय करना है, कौन सा शेयर सेल करना है, अगर आपको नहीं पता है बिल्कुल भी, तो उस केस में आपको क्या करना है, मैं बिल्कुल सिंपल प्रोसीजर बताता हूं जो कोई भी फॉलो कर सकता है। मैं भी शुरू में ये फॉलो करता था, जब मैंने स्टार्टिंग करी थी मैंने भी ये फॉलो किया है, और अभी भी बहुत से लोग जो नए रहते हैं शेयर मार्केट में, मैं उन्हें यही बोलता हूँ कि आप इस तरह से फॉलो करिए और ऐसे स्क्रिप्ट सेलेक्ट करिए। स्क्रिप्ट सिलेक्शन का ऐसा नहीं किसी ने बोला कि भाई आज टाटा मोटर बाय कर लो, या किसी ने बोला कि आज एल एन टी बाय कर लो, या किसी ने बोला कि आज कोई भी जी ए बी ग्रुप का शेयर बताया या जेड ग्रुप का शेयर बताया या टी ग्रुप का शेयर बताया कि आप ये बाय करके रखो इतना हो जाएगा, एक रुपये वाला शेयर, दो रुपये वाला शेयर, दस रुपये वाला शेयर बोला, उसमें बिल्कुल नहीं जाना है आपको। एक रुपये, दो रुपये, पांच रुपये, दस रुपये वाले शेयर्स में बिल्कुल भी एंट्री नहीं करनी है। आपको अच्छे शेयर सेलेक्ट करने हैं जो आपको अच्छा रिटर्न दें। और वो सेलेक्ट कहाँ से करें शेयर्स, उसके लिए देखिए आपको क्या करना है, टॉप म्यूचुअल फंड सेलेक्ट करने हैं, large cap, mid cap, small cap, तीनों में जाइए। सबसे पहले मैं लार्ज कैप की बात करूंगा, स्मॉल कैप, मिड कैप आपको बाद में जाना है। जैसे अगर आप नए इन्वेस्टर हैं, नई नई आप शुरुआत कर रहे हैं, तो आपको सबसे पहले लार्ज कैप्स के MutualFunds में जाना होगा। चलिए हम सबसे पहले लार्ज कैप MutualFunds में चलते हैं। ये देखिए मैं आ गया हूँ MutualFunds Money Control dot com slash MutualFunds India, इसमें आ गया। अब यहाँ पे अगर मैं नीचे की तरफ स्क्रॉल करता हूँ तो टॉप परफॉर्मिंग MutualFunds आते हैं यहाँ पर। देखिए इक्विटी फंड में लार्ज कैप फंड्स की मैं बात करूँ तो एक्सिस ब्लू चिप फंड, जिसका पिछले तीन साल का रिटर्न 17% के आसपास है, पांच साल का रिटर्न 12% के आसपास। हम पांच साल ज्यादा लंबा नहीं देखेंगे, हम तीन साल का रिटर्न देखेंगे कि तीन साल का कौन कौन से MutualFunds का अच्छा रिटर्न है, तो हम उसमें ही इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करेंगे। तो देखिए तीन साल का return Axis blue chip funds का है 17% के आसपास। तो हमने क्या करना है, हमने क्या सेलेक्ट करना है, क्या हम म्यूचुअल फंड तो बाय नहीं कर रहे हैं, हम शेयर्स बाय करने हैं हमने। तो हम क्या करेंगे, यहां पर जाकर इसे राइट क्लिक कर देंगे, हमारा ये पेज ओपन हो गया, एक्सिस ब्लू चिप फंड। अब हम चले जाएंगे इसमें, देख लीजिए मैं आपको एक जो चीज़ और बता देता हूँ थोड़ा सा, वो भी थोड़ा आप देख लीजिएगा। और टाइम मेरे पास ज़्यादा नहीं है, मैं ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं बनाना चाह रहा, छोटा सा वीडियो बनाना चाह रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोग इंटरेस्ट नहीं लेते हैं लंबे वीडियो में, समझने की कोशिश नहीं करते हैं, एकदम शॉर्टकट शॉर्टकट में देखना पसंद करते हैं। ये देखिए यहाँ से आपको रिटर्न तो मैंने दिखाई दिया था, चलो रिटर्न नहीं देखेंगे, हम चले जाएंगे नीचे पोर्टफोलियो में। देखिए top ten stocks in this portfolio, ये MutualFunds के पास टॉप टेन स्टॉक्स कौन कौन से हैं, H D F C, Kotak bank, Infosys, Bajaj finance, I C I C I, Reliance industries, Avenue Supermart, ये स्टॉक्स हैं इनके पास, ये टॉप टेन स्टॉक्स इनके पास हैं। तो आपको क्या करना है, ये टॉप टेन स्टॉक्स की लिस्ट बना लेनी है। क्या बना लेनी है, लिस्ट बना लेनी है। टॉप टेन, टॉप टेन मत बनाइए, टॉप फाइव स्टॉक्स की लिस्ट बनाइए, टॉप थ्री स्टॉक्स की लिस्ट बनाइए, टॉप फाइव बना लीजिए या टॉप थ्री बना लीजिए, टॉप थ्री स्टॉक्स की लिस्ट बना लीजिए। आपने एक्सिस ब्लू चिप देख लिया, अब मैं दोबारा इधर चले जाता हूँ। अब देख लेते हैं मल्टी कैप में। मल्टी कैप में अगर मैं बात करूँ तो कोटक का ही एक ये फंड है, स्टैंडर्ड मल्टी कैप फंड, काफ़ी अच्छा फंड है, बहुत अच्छा फंड है ये। इसमें भी अगर आप जाते हैं तो इसमें राइट क्लिक करके जाएंगे तो आपका ये पेज ओपन हो गया।
यहाँ पर H D F C, H D F C buy कर लिया, ये महीने में नेक्स्ट मंथ में आईसीआईसीआई बाय कर लिया, एस बी आई बाय कर लिया, एक्सिस बैंक बाय कर लिया, रिलायंस इंडस्ट्रीज बाय कर लिया। तो टॉप के जो स्टॉक्स हैं वो बाय करके रखना शुरू करिए। और पांच हजार रुपए तो ऐसा नहीं कि हजार हजार रुपए के पांच शेयर ले लिए, बिल्कुल गलत तरीका है बाय करने का। आपके पास पांच हजार रुपए तो एक ही शेयर में पांच हजार रुपए लगाइए, फिर नेक्स्ट मंथ में भले ही लगाइए, क्योंकि चार्जेस की जो मैं बात कर रहा हूँ वो नेक्स्ट वीडियो में आपको पता चल जाएगा कि आपके कितने ज्यादा चार्जेस लग जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा जो मैं चार्जेस के ऊपर बनाऊंगा, वो भी जरूर देखने की कोशिश करिएगा। ओके, आपको समझ में आया होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। आप जो भी खरीदते हैं शेयर्स वो पांच हजार रुपए एक।